हेलो स्टुडेंट्स तोडे विल दू मल्टिपल चॉइस क्वेस्टेंस ओफ चैप्टर फाइब वाट बुक्स एंड परियल्स तैल अस ओके यहां कुछ वेद दिये हुए है और इसमें से बताना है आपको कि कौन सा वेद सबसे पुराना है साम वेद, यजर वेद, रिगवेद, अथर्व वेद तो दे करेक्ट आंसर इस C, रिगवेद ओके, नाओ वेद नाओ क्वेद नमबर टू ता कौन है? A. अगनी, B. इंद्र, C. सोम, D. नन अफ दीज, तो दे करेक्ट आंसर इस A. अगनी ओके, नाओ वेद नमबर टू इन वेद वेद रिगवेद को किस लेगवेज में लिखा गया है? ओके, A. वेदिक संस्कृत, B. वेदिक हिंदी, C. वेदिक तमिल, D. नन अफ दीज, तो दे करेक्ट आंसर इस A. वेदिक संस्कृत ओके, नाओ क्वेद नमबर टू रिवर्स आर इस्टडीद इन दे रिगवेद? रिगवेद में कौनसी दो नदियों का उलेख किया गया है, बताया गया है? ठीक है? गंगा एंड यमुना, ब्यास एंड सतलज, सरस्वती एंड ब्रह्मपुत्र, D. अल अफ दीज, तो दे करेक्ट आंसर इस B. ब्यास एंड सतलज, ओके? Now, question number 5. When was the रिगवेद written? रिगवेद कब लिखा गया था? A. About 3500 years ago. B. About 1000 years ago. C. About 500 years ago. D. About 1500 years ago. So, the correct answer is A. About 3500 years ago. Okay. Now, question number 6. On which bark was the रिगवेद written? रिगवेद जो है, वो किस बार्क मीज होता है? पेड़ों की छाल, ठीक है? तो किस पेड की छाल पर लिखा गया था? A. नीम बार्क. B. सिनकोना बार्क. C. तुलसी बार्क. D. बिर्च बार्क. So, the correct answer is D. बिर्च बार्क. Okay. Now, question number 7. Where is बिर्च बार्क found? In बिर्च बार्क बार्क जो है, वो कहां पाई जाती है? A. महराष्टर. B. पुने. C. दल्ही. D. काश्मीर. So, the correct answer is D. काश्मीर. Okay. Now, question number 8. Who were the प्राइस्ट्स in the ancient time? प्राइस्ट्स मीनस होता है पुजारी. है न? तो प्राचीन समय में प्राइस्ट्स कौन होते थे? A. ब्राह्मन. B. सिक्स. C. मुस्लिम्स. D. नननो थीज़। So, the correct answer is A. ब्राह्मन. Okay. Now, question number 9. Which were the two words used to describe the people or the community as a whole? कौन से दो वर्ड पीपल या कम्यूनिटी को डिस्क्राइब करने के लिए यूस किये गए? A. जन and wish. B. आर्स and दास. C. बोथ A and B. D. नननो थीज़। Means इनमे से कोई नहीं. So, the correct answer is A. जन and विश. Okay. Now, question number 10. In which region was the Rig Veda composed किस छेत्र में? Rig Veda compose किया गया था. A. नर्थ एस्ट. B. नर्थ वेस्ट. C. नर्थ सौथ. D. वेस्टर इस्ट. So, the correct answer is B. नर्थ वेस्ट. Okay. Now, question number 11. When the dead body was buried with gold beads, it means that the dead man was filled in the blank with suitable words chosen from the following. ठीक है? यहाँ पर आपको बताना है कि जब व्यक्ति मर जाता था, उनको दफनाया जाता था, तो उनके साथ gold beads, ठीक है? जरूरी नहीं, यह सब के साथ रखा जाता था यह. Gold beads, मतलब सोने के मोती रखे जाते थे. है न? इसका मतलब क्या होता था? कि वो dead man जो मरा हुआ व्यक्ति है, वो कैसा होता था? Rich man, B. poor man, C. chief, D. follower, so the correct answer is A. rich man, तब तो उसके साथ सौने वगर अब बरीट किये जाते थे. Now, question number 12. The evidence of which fruits were found? किस fruits के, किन fruits के evidence या सबूत मिले हैं? ठीक है? evidence मिले हैं, ठीक है? अब सेस, A. bear, aamla, jamun, B. mango, C. apple, D. all of these. So, the correct answer is A. bear, aamla, and jamun, okay? So, write these multiple questions in your fair copy, okay? And also revise. So, निस की है, बर सब दयानी हैं, सब बर ढोरा, किकैras. So, है.